Good morning friends, how are you? I think all are fine. So विधानसभा में शिक्षक भर्ती से रिलेटेड मुद्दा उठाया गया और उसके साथ साथ जो हम हमने ट्विटर अभियान चलाया था उसके बारे में भी बताया गया कि जो हमारे मुख्यमंत्री हैं वो बच्चों को क्यों समय नहीं दे रहे हैं, अगर उनसे समय मांगा जा रहा है तो उनसे उनसे बात क्यों नहीं की जा रही है। और खाली स्कूलों में जो शिक्षकों के पद हैं और बंद किए गए स्कूलों की शिक्षा संख्या पर भी सवाल उठाया गया कितने स्कूल क्यों बंद किए गए और खाली जो स्कूल हैं उनमें शिक्षकों के पद इतने खाली क्यों हैं, अभी तक उनको फुल करने का एडवर्टाइजमेंट जारी करने का काम क्यों नहीं किया गया। ये सभी जो है मुख्यमंत्री से सवाल किए गए। तो ये सब जो मुद्दा जो उठाया गया वो निर्दलीय दल के जो उम्मीदवार हैं महम से बलराज कुंडू, उनके द्वारा उठाया गया कि चौदह हज़ार चार सौ बानवे सरकारी स्कूलों में छत्तीस हज़ार अध्यापकों का टोटा अभी तक क्यों है, यानी कि अभी तक उनके पदों को फुलफिल क्यों नहीं किया गया है। और पच्चीस सौ पच्चीस सौ से ज़्यादा पद को ये कम कर दिया गया है, क्योंकि जब पहले विधानसभा में जो आंकड़े प्रेजेंट किए गए थे और जो अब प्रेजेंट किए गए उनमें पच्चीस सौ चार जो है टीचरों की का जो रिक्त पद है वो अपने आप ही फुलफिल हो गए, ना कोई वैकेंसी आई है ना कोई एडवर्टाइजमेंट आया है, लेकिन उनको कम कैसे किया गया इस बात को भी उठाया गया। और अभी तक इनको फुलफिल क्यों नहीं किया जा रहा है और जो 96 जो मिडल और प्राथमिक स्कूल हैं वो क्यों बंद किए गए। और चिराग योजना, इस बात को भी उठाया गया कि आखिर चिराग योजना को शुरू करने के पीछे सरकार की क्या मंशा है, क्या सरकार सरकारी स्कूलों को बंद करना चाहती है और शिक्षकों के खाली पदों में ढाई हज़ार का अंतर क्यों है, जबकि इस अवधि के दौरान कोई भी भर्ती नहीं की गई है। इससे साफ है कि विभाग की ओर से जो जानकारी दी गई है गलत जानकारी सरकार को दी गई है। तो इन सब चीज़ों के बारे में आवाज़ उठाई बलराज सिंह कुंडू, जो कि निर्दलीय दल से उम्मीदवार हैं विधायक महम के, उन्होंने आवाज़ उठाई। और शिक्षा मंत्री कंवरपाल ने स्कूलों के शैक्षणिक स्टाफ के एक चौथाई पद रिक्त है, कुंडू ने चिराग योजना का भी और जो एक सौ चौंतीस ए है उसके तहत दाखिले की बजाय चिराग योजना क्यों शुरू की गई, इस चीज़ को भी उठाया। तो सभी मुद्दे उठाए गए, लेकिन जो हमारे मुख्यमंत्री साहब हैं वो इन सब चीज़ों पर चुप्पी बांधे हुए थे, क्योंकि अभी तक उनके पास इसके लिए कोई भी जवाब नहीं है। अब आगे भी इस मुद्दे को उठाया जाएगा तो देखना ये होगा कि सरकार कुछ ना कुछ तो ज़रूर कोशिश करेगी कि इस सवालों के जवाब दिए जाए। तो इसीलिए हमें भी प्रयास करना है ताकि जो प्रेशर है वो बढ़ सके। सो देखना होगा कि क्या कुछ इसका जो इफ़ेक्ट है वो पड़ता है या नहीं पड़ता है। लेकिन ये है कि हमारी जो बात है जो हमें पहुंचानी थी विधानसभा तक वो पहुंच चुकी है। तो जल्द ही इसका जो रिजल्ट्स है वो भी आपको देखने को मिलेगा। Thank you so much. इस वीडियो में इतना ही। अगर आपकी कोई राय है, सजेशन है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you again.